नमस्कार जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। झारखंड को दूसरी वंदे भारत ट्रेन की सौगात, पीएम मोदी ने दिखाई हरी झंडी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 राज्यों के लिए 9 वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है। इसी में से रांची हावड़ा वंदे भारत ट्रेन को भी हरी झंडी दिखाकर ऑनलाइन उद्घाटन किया है। इस मौके पर उन्होंने कहा, वंदे भारत ट्रेन जल्द ही देश हर किसी को कनेक्ट करेगी। इस मौके पर केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले 9 वर्षों में रेलवे सिस्टम में अभूतपूर्व परिवर्तन किया है। बता दें कि रांची हावड़ा वंदे भारत ट्रेन का ऑनलाइन उद्घाटन रविवार की दोपहर साढ़े बारह बजे पीएम नरेंद्र मोदी ने किया। वंदे भारत ट्रेन के जरिए रांची हावड़ा, पटना हावड़ा और जामनगर अहमदाबाद के बीच यात्रा का समय इन गंतव्यों के बीच वर्तमान में उपलब्ध सबसे तेज ट्रेन की तुलना में लगभग एक घंटे कम हो जाएगा। इधर शनिवार की सुबह 11 बजे रांची से मुरी तक वंदे भारत का ट्रायल रन किया गया था। सीनियर डीसीएम निशांत कुमार ने बताया कि कार्यक्रम में शामिल होने के लिए राज्यपाल, मुख्यमंत्री, सांसद व विधायकों को आमंत्रण दिया गया था। कार्यक्रम सुबह 10:45 से शुरू हुआ। ट्रेन का सामान्य परिचालन 27 सितंबर से होगा। ट्रेन मंगलवार को छोड़कर सप्ताह में 6 दिन चलेगी। ट्रेन लोहरदगा में सो रहे परिवार पर गिरा मकान, 5 दबे, 2 की हालत गंभीर। लोहरदगा प्रखंड क्षेत्र के जीमा पंचायत के टीको बंडा टोली गांव में रविवार अहले सुबह बड़ी घटना हो गई, जब गहरी नींद में सो रहे एक परिवार के ऊपर लगभग 2 बजे मकान में सो रहे 5 लोगों पर खपरैल मकान का छप्पर और दीवार गिर गया। इससे सभी लोग छप्पर और दीवार में दब गए। दीवार के नीचे दबे एक युवक के द्वारा शोर मचाने के बाद आसपास के ग्रामीण पहुंचे और सभी को बाहर निकालते हुए इलाज के लिए कुडू सीएचसी पहुंचाया गया, जहां प्राथमिक इलाज के बाद 2 को रांची रिम्स और 3 को लोहरदगा सदर अस्पताल रेफर किया गया। 2 की हालत नाजुक बनी हुई है। घटना की सूचना के बाद बीडीओ मनोरंजन कुमार और जीमा पंचायत की मुखिया द्रौपदी देवी रामनाथ महली मौके पर पहुंचे और राहत व बचाव कार्य में जुट गए हैं। बोकारो रेंज के अधिकारियों के साथ डीजीपी की समीक्षा बैठक, आपराधिक वारदात रोकने की रणनीति पर चर्चा। झारखंड के डीजीपी अजय कुमार सिंह बोकारो रेंज के अधिकारियों के साथ रविवार को समीक्षा कर रहे हैं। धनबाद में लगातार हो रहे आपराधिक वारदात, अवैध खनन, रंगदारी पर नकेल लगाने पर मंथन किया जा रहा है। हाल के दिनों में कुछ घटनाएं सामने आई हैं जिन्हें सबक के तौर पर लिया जा रहा है। ऐसे अपराधी जो बार-बार अपराध करते हुए पकड़े जा रहे हैं, उन पर तत्काल ऐसी नकेल कसी जाए। बताया जा रहा है कि बीते दिनों संगठित अपराधियों ने जिस तरह से घटनाओं को अंजाम दिया है, उनके मनोबल बढ़े हैं, उन पर कैसे लगाम लगाया जाए इस पर चर्चा हो रही है। वहीं बीते दिनों हुई रिव्यू मीटिंग में सभी जिलों को जो टास्क दिए गए थे उसे कितना पूरा किया जा सका है, आज हो रही इस बैठक में रेंज के जिले के एसपी समेत वरीय अधिकारी शामिल हैं। राज्य पुलिस के लिए कई ऐसे संगठित ग्रुप हैं जो आए दिन चुनौती देते रहे हैं। बोकारो रेंज में प्रिंस खान प्रमुख है। ये ग्रुप पुलिस के लिए चुनौती बने हुए हैं। आज की बैठक में आपराधिक सरगनाओं के गिरोह पर लगाम कसने की रणनीति पर चर्चा की जा रही है।
मानसून का असर, रांची में पड़ेगी बौछारें, चार जिलों में वर्षा को लेकर अलर्ट जारी। झारखंड के कुछ जिलों में आज मानसून का खास असर दिखेगा। राजधानी रांची समेत विभिन्न इलाकों में इन दिनों वर्षा की वजह से जलजमाव की समस्या उत्पन्न हो गई है। आज भी रांची समेत विभिन्न जिलों में लोग बारिश का अनुभव शाम तक कर सकते हैं। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमानों में बताया है कि रांची में आमतौर पर बादल छाए रहेंगे, वहीं कुछ जगहों पर गरज के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। इसके अलावा ग्रामीण क्षेत्रों में भी आज शाम तक वज्रपात के साथ हल्की या मध्यम दर्जे की वर्षा दर्ज की जा सकती है। दुमका, साहेबगंज, गोड्डा और पाकुड़ में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के अपडेट मिलते रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। एनसीपीएल कंपनी के कर्मचारियों से रंगदारी मांगने वाले गिरोह के तीन बदमाशों को धनबाद पुलिस ने किया गिरफ्तार। धनबाद के तोपचांची थाना अंतर्गत रामकुंडा के रेलवे साइडिंग में कार्य कर रहे एनसीपीएल कंपनी के कर्मचारियों से रंगदारी की मांग करने वाले गिरोह के तीन बदमाशों को धनबाद पुलिस ने गिरफ्तार किया है। यह जानकारी वरीय पुलिस अधीक्षक संजीव कुमार ने रविवार को प्रेस वार्ता आयोजन कर दिया है। उन्होंने बताया कि रंगदारों के द्वारा संगठित गिरोह ने एनसीपीएल कंपनी के कर्मचारियों से मोटी रकम की मांग की गई थी, जिसकी शिकायत दर्ज की गई थी, जिसके बाद ग्रामीण एसपी तथा सिटी एसपी के नेतृत्व में टीम गठित कर अपराधियों की धरपकड़ में जुट गई थी। छापेमारी के दौरान घटना में शामिल तीन लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। अपराधियों के पास से एक पिस्टल, तीन सिक्सर, एक कट्टा, बाईस जिंदा गोली, आठ मैगजीन, चार मोबाइल फोन और एक पल्सर बाइक बरामद की गई है। संगठित गिरोह के अन्य सदस्यों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस कार्रवाई में जुटी हुई है। इनमें दो अपराधी पूर्व से कई आपराधिक मामलों में शामिल रहे हैं। गिरफ्तार अपराधी में अकील हाशमी उर्फ रज्जाक, अहमद इमरान खान, शमशेर नगर पांडरपाला भूली निवासी तथा मीठू सिंह उर्फ अमरिंदर धनसार निवासी को गिरफ्तार किया गया है। धनबाद के बरकाकर नदी में मूर्ति विसर्जन के दौरान युवक नदी में डूबा, तलाश जारी। धनबाद के चिरकुंडा थाना क्षेत्र में शनिवार की रात को गणेश पूजा का मूर्ति विसर्जन करने गए एक युवक बराकर नदी में डूब गया। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि गौतम साव नामक युवक सोनार डंगाल का रहने वाला है, जो रात को गणेश पूजा के बाद मूर्ति विसर्जन के लिए बराकर नदी पहुंचे थे। विसर्जन के दौरान गौतम साव पानी के अंदर गया। कुछ देर तक जब बाहर नहीं आया तो अन्य लोग भी मदद के लिए पानी पर उतरे, लेकिन काफी खोजबीन के बाद भी युवक का पता नहीं चल पाया। वहीं घटना की सूचना चिरकुंडा थाना की पुलिस को दी गई, जिसके बाद रविवार की सुबह चिरकुंडा थाना की पुलिस मौके पर पहुंची और युवक की खोज के लिए गोताखोर की टीम को बुलाया गया। वहीं परिजन भी घटनास्थल पर पहुंचकर खोजबीन कर रही है। स्थानीय लोग आशंका जता रहे हैं कि युवक पानी के तेज बहाव में बह गया है।
रांची में फ्लाईओवर निर्माण के कारण कांटाटोली चौक पर की गई बैरिकेडिंग, 10-12 दिनों तक लोगों को होगी परेशानी। फ्लाईओवर निर्माण के कारण इन दिनों कांटाटोली चौक पर बैरिकेडिंग कर दी गई है। इस कारण वाहन पहले की तरह नामकुम या फिर कोकर से डंगर टोली व लालपुर की ओर सीधे नहीं जा पा रहे हैं। कांटाटोली चौक पहुंचने के बाद वाहनों को करीब 60 मीटर आगे खादगड़ा बस स्टैंड मोड़ से पहले से घूमकर वापस कांटाटोली चौक आकर डंगरा टोली की ओर जाना पड़ रहा है। इस वजह से जाम भी लग रहा है। साथ ही कांटाटोली से बहु बाजार की ओर जाने वाले वाहनों को भी परेशानी हो रही है। यह स्थिति अगले 10-12 दिनों तक बनी रहेगी। कांटाटोली चौक के पास फ्लाईओवर का कार्य पूरा होने के बाद पहले की तरह ट्रैफिक व्यवस्था बहाल हो जाएगी। ट्रैफिक पुलिस की ओर से यहां छह अतिरिक्त जवानों को लगाया गया है। संबलपुर जम्मू तवी एक्सप्रेस में लूटपाट, झारखंड के लातेहार और डाल्टनगंज के बीच हुई घटना। एस नाइन बोगी में छिनतई के साथ महिलाओं से किया दुर्व्यवहार। संबलपुर से चलकर जम्मू तवी जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन में बीती रात जमकर लूटपाट हुई है। लूटपाट के दौरान अपराधियों ने आठ से दस राउंड फायरिंग भी की। ट्रेन से एक खोखा भी बरामद किया गया है। लूटपाट की घटना झारखंड के लातेहार और डाल्टनगंज स्टेशन के बीच हुई है। अपराधियों ने ट्रेन के स्लीपर बोगी संख्या नौ में घटना को अंजाम दिया है। बताया जा रहा है कि लूटपाट के दौरान अपराधियों ने महिला यात्रियों के साथ बदसलूकी भी की है। देर रात जब ट्रेन डाल्टनगंज स्टेशन पहुंची तब यात्रियों ने जमकर बवाल मचाया। इस वजह से ट्रेन यहां लगभग डेढ़ घंटे खड़ी रही। मामले की तफ्तीश जारी है। प्राप्त जानकारी के अनुसार घटना शनिवार रात लगभग 12 बजे से 1 बजे के बीच की है। संबलपुर जम्मू तवी एक्सप्रेस जब रात तकरीबन 11 बजे जब लातेहार स्टेशन से खुली तभी एस नाइन बोगी में लगभग आठ अपराधी सवार हो गए थे। ट्रेन जैसे ही रफ्तार पकड़ी कि लुटेरों ने धावा बोल दिया। हथियारबंद लुटेरों ने ट्रेन के एस नाइन बोगी में लूटपाट की। बताया जा रहा है कि इस दौरान बोगी में सवार महिलाओं से दुर्व्यवहार भी किया गया। लूटपाट के दौरान डकैतों ने आठ दस राउंड फायरिंग भी की है। लगभग आधे घंटे से अधिक समय तक लूटपाट मचाने के बाद लुटेरे चैन पुलिंग कर बरवाडीह स्टेशन से पहले उतरकर फरार हो गए। नई पेंशन नियमावली बनाने की तैयारी में हेमंत सरकार। झारखंड सरकार नई पेंशन नियमावली बनाने की तैयारी कर रही है। झारखंड पेंशन नियमावली बहुत पुरानी हो गई है। नई पेंशन स्कीम से पुरानी पेंशन स्कीम में आए पदाधिकारी को इसका लाभ लेने में समस्या आ रही है। कई पदाधिकारी की सेवा अवधि 10 साल भी नहीं हुई है, जबकि ऐसे पदाधिकारियों की संख्या भी काफी है जिनकी सेवा अवधि 12 से 15 वर्ष ही हो पा रही है। पूर्ण पेंशन के लिए सेवा अवधि को बढ़ाने पर विचार किया जा रहा है। मौजूदा समय में यह अवधि 20 साल निर्धारित है, जबकि 50 फीसदी पेंशन के लिए सेवा अवधि 10 वर्ष तय है। राज्य सरकार क्या क्या संशोधन करेगी, अभी यह स्पष्ट नहीं हो पाया है।
शूटर तारा सहदेवा मामले में फैसला 30 को आएगा। नेशनल शूटर तारा सहदेवा प्रताड़ना से जुड़े आठ साल पुराने उत्पीड़न, दहेज प्रताड़न, जबरन धर्म परिवर्तन मामले में 30 सितंबर को फैसला आएगा। शनिवार को मामले में जारी बहस पूरी होने के बाद सीबीआई के विशेष न्यायाधीश पीके शर्मा की अदालत ने फैसले की तारीख निर्धारित की। बता दें कि झारखंड हाईकोर्ट के आदेश पर सीबीआई ने 2015 में इस केस को टेक ओवर किया था। मामले में सीबीआई की ओर से 25 फरवरी को गवाही पूरी कर ली गई थी। इसके बाद अदालत ने आरोपियों का बयान दर्ज किया था। बयान दर्ज होने के बाद बचाव पक्ष ने अपने बचाव में गवाही दी। गवाही बंद होने के बाद मामले में बहस जारी थी, जो पूरी हो गई है। चौदह लाख बाईस हजार स्कूली बच्चों के बैंक या पोस्ट ऑफिस में खाते नहीं। झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे चौदह लाख बाईस हजार बच्चों के अब तक न तो बैंक में और न ही पोस्ट ऑफिस में खाते खुले हैं। बैंक और पोस्ट ऑफिस को इनके खाता खोलने का टारगेट दिया गया, जिसमें अब तक बैंक ने उनतीस हजार पाँच सौ संतानवे और पोस्ट ऑफिस ने एक लाख सैंतालीस हजार तीन सौ छिहत्तर बच्चों के खाते खोले हैं। बैंक व पोस्ट ऑफिस में अब तक एक लाख छिहत्तर हजार नौ सौ तिहत्तर बच्चों के खाते खुल चुके हैं। स्कूली बच्चों के बैंक या पोस्ट ऑफिस में खाता खुलने के लिए निर्धारित टारगेट से अब तक मात्र बारह फीसदी लक्ष्य पूरा किया जा सका है। इसमें सबसे फिसड्डी देवघर जिला है, जहां चार फीसदी ही लक्ष्य पूरा किया गया है। वहीं गोड्डा पाकुड़ में पाँच पाँच फीसदी, कोडरमा छह व दुमका में सात फीसदी लक्ष्य पूरा हो चुका है। पूर्वी सिंहभूम में सबसे ज्यादा इक्यावन फीसदी बच्चों के बैंक और पोस्ट ऑफिस में खाते खुले हैं। सिमडेगा में इकतीस फीसदी और रामगढ़ खूंटी में तीस तीस फीसदी बच्चों के खाते खुले हैं। प्रारंभिक स्कूलों के बच्चों को पोशाक, छात्रवृत्ति, स्कूल किट, साइकिल की राशि दी जाती है। 133 पंचायतों में अपना सचिवालय भवन नहीं, 2390 बिना इंटरनेट के। पंचायती राज व्यवस्था लागू होने के 10 साल बाद भी राज्य के 133 पंचायतों का अपना सचिवालय भवन नहीं है। यहाँ पंचायतों का कामकाज जैसे तैसे चल रहा है। राज्य सरकार ने सभी पंचायतों को एक राज्य के सबसे निचले स्तर के सचिवालय के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया है। तय किया है कि यहाँ गांव के लोगों को हर प्रकार की सुविधा मिलेगी। इसके बावजूद यहाँ आधारभूत संरचना की कमी है। राज्य के करीब 2390 पंचायत सचिवालय में इंटरनेट का कनेक्शन नहीं है। इस कारण ऑनलाइन कामकाज नहीं होता है। पंचायती राज विभाग के निर्देशक निशा उरांव ने सभी जिलों के उपायुक्तों को पत्र लिखकर व्यवस्था दुरुस्त करने को कहा है। जहां भवन नहीं है उसके लिए राशि प्रबंध करने को कहा है। राशि विभाग के अन्य किसी मद से उपलब्ध कराई जाएगी। ग्राम पंचायतों में स्वच्छता अभियान तेज, 2 अक्टूबर को विशेष ग्राम सभा। राज्य के सभी ग्राम पंचायतों में 2 अक्टूबर तक चलाए जाने वाले स्वच्छता ही सेवा पखवाड़ा कार्यक्रम प्रारंभ हो गया है। पंचायती राज विभाग झारखंड के निर्धारित कैलेंडर के अनुसार सभी ग्राम पंचायतों में यह पखवाड़ा शुरू हुआ है। आज स्वच्छता रैली के साथ साथ चिन्हित जलाशयों को स्वच्छता श्रमदान द्वारा स्वच्छ करने का काम प्रारंभ किया गया है। सभी ग्राम पंचायत के मुखिया, जनप्रतिनिधि व ग्रामीणों की सहभागिता से कार्य शुरू किया गया है। 2 अक्टूबर को पूरे राज्य के ग्राम पंचायतों में विशेष ग्राम सभा आयोजित होगी। योजनाएं स्वीकृति की जाएंगी।
पुरानी रंजिश को लेकर प्रतिमा विसर्जन के दौरान पत्थरबाजी, पांच लोग घायल। बागमारा के कतरास थाना क्षेत्र में भी गणेश पूजा समिति राजेंद्र नगर रानी बाजार के द्वारा शनिवार को गणेश प्रतिमा का विसर्जन कर लौट रहे लोगों पर चौधरी नर्सिंग होम के समीप असामाजिक तत्वों ने पत्थरबाजी कर दिया, जिसके अफरा तफरी मच गई, जिसमें दोनों पक्षों के पांच लोग घायल हो गए। एक पक्ष ने थाना पहुंचकर पुलिस से शिकायत की है। शिकायत के आधार पर पुलिस ने मामले की छानबीन शुरू कर दी है। इसमें दोनों पक्षों के एक एक लोगों को पूछताछ के लिए थाना में बैठाया गया। हालांकि दोनों पक्ष के लोग मामले को सुलह कराने में लगे हुए हैं। अब तक की हुई छानबीन से अनुमान लगाया जा रहा है कि पुरानी रंजिश को लेकर पत्थरबाजी की घटना घटी है। गोवंश की तस्करी करने वालों के खिलाफ एक्शन में झारखंड पुलिस, ताबड़तोड़ हो रही गिरफ्तारी। गिरिडीह में गोवंश की तस्करी करने वालों के लिए गिरिडीह पुलिस सामत बन गई है। बिहार, उत्तर प्रदेश से मवेशियों को अमानवीय तरीके से वाहन पर लादकर पश्चिम बंगाल से लेकर बांग्लादेश की सीमा तक ले जाने वाले तस्कर न सिर्फ गिरफ्तार हो रहे हैं, बल्कि मवेशियों को भी मुक्त कराया जा रहा है। पिछले 25 दिनों के दरमियान जिले के पुलिस कप्तान दीपक कुमार शर्मा के नेतृत्व में 11 कार्रवाई की गई है। इस दौरान मवेशी लदे 24 वाहन को पकड़ा गया, जबकि 338 मवेशियों को मुक्त कराया गया है। वहीं इन मामलों में अलग अलग थाना में 11 कांड अंकित करते हुए 36 लोगों को जेल भेजा गया है। आपको बता दें कि बिहार होते हुए देवरी, चतरो, बेंगाबाद के रास्ते तस्कर वाहन को लेकर काफी गांडे, अहिल्यापुर, ताराटांड के रास्ते धनबाद और फिर बंगाल प्रवेश करते रहे हैं। इसके अलावा दिल्ली कोलकाता नेशनल हाईवे से मवेशी की तस्करी की जाती रही है। रांची से बाबा नगरी जाने के रोड़े हटेंगे, एनएच 114 ए होगा चकाचक। रांची से बाबा नगरी जाने के रास्ते के रोड़े जल्द हटेंगे। देवघर पहुंचने से पहले हाईवे के टूटे हिस्से की जल्द मरम्मत शुरू की जाएगी। इस एनएच चौदह ए की किलोमीटर संख्या दो सौ बयालीस दशमलव पाँच से दो सौ इक्यावन दशमलव चार तक सड़क की गुणवत्ता में सुधार और सुदृढ़ीकरण का काम जल्द शुरू होगा। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी से एनएचएआई के अधिकारियों को टूटे हाईवे की मरम्मत करते हुए राइडिंग क्वालिटी में सुधार पर आवश्यक कार्यवाही जल्द शुरू करने का निर्देश दिया है। झामुमो की गिरिडीह विधायक सुदिव्य कुमार सोनू ने रांची देवघर हाईवे के टूटे हिस्से की मरम्मत की मांग केंद्रीय मंत्री से की है। चेंबर चुनाव जारी, लगभग 4000 मतदाता करेंगे मताधिकार का प्रयोग। झारखंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स का वार्षिक आम चुनाव सुबह 9 बजे से शुरू हो चुका है। चुनाव पदाधिकारी ललित केडिया और पवन शर्मा की देखरेख चुनाव कार्य जारी है। इस बार चुनाव का आयोजन मोहराबादी स्थित फुटबॉल स्टेडियम में किया गया है। चेंबर चुनाव में इस बार उनतालीस प्रत्याशी चुनाव में शामिल हैं, जो कार्यकारिणी कमेटी में चुने जाएंगे। चेंबर कार्यकारिणी में 21 सदस्य चुने जाते हैं, जो नई कार्यकारिणी का कार्यभार संभालेंगे। कार्यकारिणी के साथ ही छह प्रमंडल में उपाध्यक्ष का चुनाव किया जाना है, लेकिन इस बार दक्षिणी और उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल में उपाध्यक्ष पद के लिए चुनाव होगा। दोनों प्रमंडल के लिए दो दो सदस्यों ने नामांकन किया है, जिसके लिए चुनाव होना है। अन्य प्रमंडलों में उपाध्यक्ष निर्विरोध चुने गए हैं। चुनाव के बाद आज ही मतगणना की जाएगी, जो देर रात तक परिणाम घोषित किया जाएगा।
झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल news jharkhand पर। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।